खेटी सेहाभर कोई भाव नहीं मिल्ला है हम लोग कीसानों को सब्सक्राइब हैं में ये जो आप सामगरी देख रहा है इसको रिक्साहवा कोहणा के नाम से लोग जानते हैं और कौन ब्लाक के चील खाना छित इलाके में जवर्जस्त इसकी खेती भी होती है हाला कि हर वर्स की भात इस वर्स व्यापारियों की खरीद यहां ठीक से नहीं हो पा रही है खेते से हैं सार कि कोई भाव नहीं मिला है हम लोगों को पिसानों को और जो भी पो रहे हैं कोई भी रेट नहीं मिला है कोई पूछने वाला नहीं है इतना ज्यादा हम लोग उत्रस्त हो गया है कि कोई पूछने वाला ना कोई भी बो रहे हैं कोई भी उसका मुल सही तरह से नहीं मिल पा रहा है एक काम तो हम लोगों की सनातनी चली आ रही है सनातनी बहुत दिन से चली आ रही है मगर ऐसा बजार देख रहो कि कभी नहीं मिला जैसा है इस समय बजार है फ़ेले ठीक था इसके पहले बहुत अच्छा था सब लोग अच्छा खासा कमा खा लेते थे सब चाहे वो रेट का वो लेकिन यहां के इस्थानी लोग है उनके मुताबिक यह ऐसा फल है जिसको चार से पांश महिने आप रख दी कि यह खराब भी नहीं होता और इसी गाउं की ये खासियत है कि यहां जवर्दस तरीके से यह फसल होता है पहचान बन चुका है मज़िगवा गाउं है और इस गाउं में दूर दराज के कई जनपदों के जो ब्यापारी है वो यहां से आ केस सामगरी की खरीद जो है करते हैं और इससे तमाम कई है और कोई इसका डिमांड नहीं है सब बजार खराब इसका सरकार चाहते हैं इसका अच्छा कीमत मिले किसानों फायदा हो आदमी आम दनी बढ़े इसका भाई हम लोग बोते हैं से क्या मतलब जबोने से भी कोई नहीं करेगा मार्क में तो एम लोका किसाने से अच्छी में तुछ जना विकी नहीं रहाए मन फेका जारा है तो टल उसका अफड़ा जा है किसान कंदों चुगी तरह इसका खेती करें इस तो में मार्केट ड्याओने कोई बैइपारी नहीं आ रहा है मोलोग पास हम लोग प्रसान रहा दृस त्य I check, not rain. पर जाए जाए तो पंदर विज्जात बरो विज्जात दसो बाद दूजात कर चार पांच महना तक भी रखने हैं नहीं नहीं जे पेठा बंडाय कमिठा बन था है इसे बहुपी बन जाते हैं लुआ बन जाते कोई साल से कारबार हो रहा है जिससे अरफ हमालो पेजह आए अर् कि देशमांदर एकुर मीन रलते हैं फिर्ल कक्ति होते हैं। इस भी देए शादिम लगढ़ offer आणी अधी वो भी अदया विकनी के काम यह तो झाल झाल